दोस्तों crypto currency YouTube channel trade for profit में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त Nizam, एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूं। आज के इस वीडियो में बात करेंगे तीन क्रिप्टो टोकन की। तो चलो दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों यहां पर वीडियो को स्टार्ट करूं उससे पहले एक बहुत ज़रूरी बात करना चाहूँगा। जो लोग पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो हमारे वीडियोस को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं Dogecoin की। डेली चार्ट है Dogecoin का। काफ़ी टाइम से आप देख रहे हो कि ये एक टॉप लगाने के बाद प्राइस लगातार नीचे नीचे ही मूव कर रहा है। अच्छा खासा नीचे डाउन आया, उसके बाद ऊपर चलने की कोशिश की। तो अभी क्या हो सकता है Dogecoin के प्राइस में, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं लेवल्स को प्लॉट कर रहा हूँ। आप देख सकते हो कि यहाँ पर सबसे पहले मैं पीछे थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ सिनेरियो कि देखो Dogecoin ने एक यहाँ पर स्पाइक मारा था, एक अच्छा खासा अपसाइड मूवमेंट किया था और थोड़ा सा नीचे गया था। उसके बाद फिर अच्छा खासा मूवमेंट ऊपर किया, फिर इस तरीके की कंडीशन बनी और फिर एक अच्छा खासा मूवमेंट किया। अब अगर यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों, देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे सामने कि कुछ उसी तरीके का मूवमेंट कर रहा है, लेकिन इस मूवमेंट में काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया। यहाँ पर एक थोड़ा सा डिफरेंस है, उस वक्त मूविंग एवरेज क्रॉसओवर यहाँ से हो गया तो लगातार यहाँ तक क्रॉसओवर बना हुआ था, लेकिन अभी यहाँ पर मूविंग एवरेज का एक बार यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बेयरिश क्रॉसओवर हुआ, फिर यहाँ पर बुलिश हुआ, फिर यहाँ पर बेयरिश हुआ। तो मॉरल ऑफ the story ये है कि Dogecoin में इस तरीके की थोड़ी सी एक रेंज बाउंड कंडीशन बनी हुई है, यानी कि जिसको बोलते हैं साइडवेज कंडीशन। तो अगर यहाँ से हम ब्रेकआउट करके ऊपर जाते हैं और अगर इस हाई को भी अगर हम यहाँ पर जाकर टेस्ट करते हैं तो लगभग 178% का यहाँ पर हमें प्रॉफिट मिल सकता है। प्राइस अभी यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को अच्छे से फॉलो कर रहा है, जो ऊपर के साइड आपको ट्रेंड लाइन दिख रही है, और इस लेवल पर एक बार, दो बार और तीन बार सपोर्ट ले चुका है। अभी इस सपोर्ट लेवल से प्राइस थोड़ा सा ऊपर सपोर्ट लेकर ऊपर गया है। यहाँ पर देखो ये ट्रेंड लाइन को टूटने की कोशिश, तोड़ने की कोशिश कर रहा है प्राइस, और यहाँ पर अगर ये ट्रेंड लाइन को तोड़ के हम जाते हैं तो हमारे लेवल्स ऊपर के क्या होंगे, तो यहाँ पर लेवल बाई लेवल हमें ट्रेडिंग करनी है। तो हम देख सकते हैं कि लगभग थर्टी थ्री सेंट, उसके बाद दूसरा हमारा टारगेट होगा फोर्टी फोर सेंट और तीसरा हमारा टारगेट होगा सिक्सटी एट सेंट। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा था कि Dogecoin में क्या करें, एग्जिट कर लें क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, बढ़ नहीं रहा है, थोड़ा सा ऊपर बढ़ता है फिर नीचे आ जाता है। तो अभी उनको यही सलाह मैं दे रहा हूँ कि एक रेंज बाउंड कंडीशन है, और अगर हम इस पॉइंट के बाद से देखेंगे तो लगातार प्राइस एक बॉक्स में भी है। तो इस तरीके के रेक्टेंगल बॉक्स का मतलब आप समझते ही हैं, आपने shiba inu coin में देखा होगा किस तरह से प्राइस ने ऊपर के साइड ब्रेकआउट किया था और एक अच्छी खासी रेंज बनाए हुए था। कुछ उसी तरीके की रेंज यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो जुलाई के शुरू पहले से यहाँ पर रेंज बनी है और अभी फ़िलहाल यहाँ पर हम अक्टूबर के महीने में चल रहे हैं। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर बोल सकते हैं कि तीन से चार महीने के लगभग ये रेंज हो गई है डेली चार्ट पर और यहाँ पर एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। कुछ कंडीशन यहाँ पर थोड़ी बहुत बुलिश बन रही हैं। अगर यहाँ पर जिस तरीके से मैंने आपको टोट जो मार्केट कैपिटलाइजेशन का चार्ट दिखाया था, जो कि एक रेजिस्टेंस एरिया पर है मार्केट, अगर उस रेजिस्टेंस एरिया का ब्रेकआउट होता है तो ये सब Dogecoin हुआ या और भी जितनी cryptocurrency है इसमें अच्छे खासे स्पाइक देखने को मिलेंगे। काफ़ी ऑल्ट कॉइन्स ऐसे हैं जो अभी ब्रेकआउट लेने की तैयारी कर रहे हैं। अब चलो यहाँ पर दूसरे ऑल्ट कॉइन्स की बात करते हैं जिसका नाम है Matic. दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि Matic को मैंने डेली चार्ट पर लिया हुआ है और यहाँ पर Matic लगातार एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल में हमको दिख रहा है और अच्छे से फॉलो कर रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा अगर हम देखेंगे तो ट्रेंड लाइन यहाँ पर हमें नीचे थोड़ा सा आ गई है, हम इसको ठीक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो हमने इसके सारे पॉइंट्स को यहाँ पर मिला दिया और उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा इसको ऊपर उठाया। इस तरह से आप देखोगे तो यहाँ पर ये लो और दूसरा यहाँ पर ये लो और ये तीसरा लो, ठीक है। ऊपर के हाइज अगर देखोगे तो आप ऊपर के हाइज भी यहाँ पर कनेक्ट होते दिख रहे हैं। तो एक बड़े टाइम फ्रेम पर यानी डेली टाइम फ्रेम पर एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल को फॉर्म कर रहा है। प्राइस को one seven point seventy six USDT का लेवल तोड़ना होगा, उसके बाद हमें प्राइस ऊपर जाता दिख सकता है। काफ़ी अच्छे टारगेट यहाँ पर हमें देखने को मिल सकते हैं। नो डाउट यहाँ पर किसी को भी इस चीज़ का डाउट नहीं होगा, सब जानते हैं कि matic coin एक अच्छा क्रिप्टो टोकन है और एक पोटेंशियल क्रिप्टो टोकन है। अगर यहाँ पर हम बात करेंगे, देखो ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल से निकलकर इस एरिया का ब्रेकआउट कर दे, यानी कि यहाँ पर 1.76, तो हमें एक अच्छी खासी रैली ऊपर साइड देखने को मिल सकती है 2.63 और 3.91। तो ऑलमोस्ट अगर यहाँ पर हम देखेंगे तो इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद हमें दो टारगेट यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। पहले टारगेट में हमें लगभग 48% का प्रॉफिट हो सकता है, दूसरे टारगेट में हमें लगभग यहाँ पर 120% का प्रॉफिट हो सकता है। देखो प्राइस इसका और भी ऊपर जा सकता है, लेकिन यहाँ पर अभी फ़िलहाल मैं इसके ब्रेकआउट पर आपको दो ही लेवल दे रहा हूँ matic coin के। तो matic coin का कंक्लूजन यही है कि जिसके पास matic coin है, Dogecoin है, होल्ड करके रखो, थोड़ा सा वेट करो, कंडीशंस बुलिश हो रही हैं धीरे धीरे। डेली चार्ट है, चार्ट है, सॉरी डेली चार्ट है, मोमेंटम आने में थोड़ा सा वक्त लगता है, लेकिन जब आता है तो एक ज़बरदस्त रैली आपको देखने को मिलती है। तो रेजिस्टेंस एरिया पर है मार्केट, यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन, bitcoin भी रेजिस्टेंस एरिया पर है। कल के वीडियो में मैंने आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया था।
आज के दिन थोड़ा सा यहाँ पर हमें अपनी नज़रें रखनी है इन सबको, Matic को, डॉज को और डब्ल्यू आर एक्स अभी मैं बात करूँगा, तो ये तीनों के चार्ट आपको रखने हैं अपने चार्ट पर इसी तरीके से प्लॉट करके, और आप देखोगे जब ये लेवल ब्रेक होंगे तो अच्छा खासा वहाँ से राइज देखने को हमें मिल सकता है। तीसरे क्रिप्टो टोकन की तरफ चलते हैं जिसका नाम है wazirx token यानी डब्ल्यू आर एक्स। दोस्तों यहाँ पर हम आ गए हैं W R X U S D T के पेयर में डेली चार्ट है और डेली चार्ट पर जिस तरीके से मैंने आपको बताया था, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाला है कि जिसमें मैंने आपको बताया है कि इस तरीके के सिमेट्रिकल ट्रायंगल में प्राइस है। तो यहाँ पर ग्रीन कलर की दो लाइन्स आपको दिख रही हैं, पिछले वीडियो को भी आप देखोगे तो इसी तरीके का चार्ट हमें देखने को मिल रहा है, प्राइस के अंदर फंसा हुआ है। कहने का मतलब यह है कि अगर क्लियर कट यहाँ पर बात की जाए कि वज़ीरएक्स का प्राइस कब ऊपर जाएगा, तो वज़ीरएक्स का प्राइस जब तक कि इस सिमेट्रिकल ट्रायंगल को ब्रेक नहीं करेगा जब तक कि ऊपर जाना मेरे हिसाब से मुश्किल है। और इसको ब्रेक करेगा तो ये लेवल हमें दिखा सकता है ऊपर का 2.06, उसके बाद 4.26 और उसके बाद 6.7 और लगभग 10 यूएसडीटी तक भी लेवल दिखा सकता है। अगर अपने इस तरह से ये निकलता चला गया ऊपर तो अच्छे खासे लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। काफ़ी दिन से देखो इस टॉप को लगाने के बाद प्राइस गिर गया था और गिरने के बाद एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। रेंज दोस्तों हॉरिजॉन्टल भी होती हैं, वह इस तरीके की ट्रायंगल पैटर्न में भी होती हैं, तो इन्हीं इसी तरीके की रेंज को हमें पकड़ना होता है और ये रेंज हमें काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देती हैं अगर ऊपर के साइड ब्रेकआउट कर जाती हैं। जीती जागती उसकी मिसाल है दोस्तों कि शिबा इनु में मैंने आपको काफ़ी दिन एक में रेंज दिखाई, तो काफ़ी वीडियोस, 4 से 5 वीडियोस डाले और लगातार आपको आगाह करता रहा कि यहाँ पर ये रेंज बनी है, किसी वक्त भी इसका प्राइस ब्लास्ट कर सकता है अगर ऊपर करता है, ठीक है। तो आपने देखा कि अच्छे खासे तरीके से उसने अप साइड ब्रेकआउट लिया और ज़बरदस्त रिटर्न दिए। अभी भी शिबा इनु में थोड़ा सा मामला बन रहा है, प्राइस एक रेंज में आया है। कोशिश करूंगा आज के दिन, अदरवाइज़ कल के दिन शिबा इनु को भी अपडेट कर दूं। अब चलते हैं यहाँ पर दोस्तों, आपके सामने मैंने वज़ीरएक्स को बता दिया क्लियर कुछ ज़्यादा कुछ इसमें रखने वाला नहीं है। यहाँ पर मैं इसकी ट्रेंड लाइन का थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। तो इसको मैं वाइट कर देता हूँ तो थोड़ा सा ये अलग दिखेगा। तो ऊपर की ट्रेंड लाइन को भी मैं वाइट कर देता हूँ। तो ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल अब आपको क्लियर कट यहाँ पर दिखाई देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर लो इस तरीके के तीन लो नीचे लगे हैं, ऊपर के साइड आपको तीन हाइज देखने को मिल रहे हैं। तो ये पूरी तरीके से सिमेट्रिकल ट्रायंगल वैलिडेट हो रहा है और यहाँ पर अच्छा खासा हमें ऊपर के साइड उम्मीद है कि अच्छा खासा हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा wazirx token में। और जिस लोगों के पास भी wrx token है तो वीडियो का wazirx का कंक्लूजन यही है कि आप इसको होल्ड करके रखो, वेट करो, होल्डिंग पावर दिखाओ। जैसे ही यहाँ पर अच्छा थोड़ा सा मूवमेंट आता है तो अच्छा खासा हमें ब्रेकआउट इसमें देखने को मिल सकता है। अब चलते चलते यहाँ पर दोस्तों अगर बीटीसी की बात ना हो तो अधूरी होती है अपडेट, तो बीटीसी की भी एक शॉर्ट सी अपडेट आपको दे देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से मार्केट का सिनेरियो समझ में आ सके।
तो डेली चार्ट पर हमें है B T C U S D के। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने कल के वीडियो में आपको बताई थी कि ये एक जोन बनी हुई है जिसका लेवल है four sixty two thousand eight hundred से sixty four thousand eight hundred के आसपास, और ये इसको ब्रेक करना ज़रूरी है bitcoin का प्राइस का। इसको ब्रेक करता है तो अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करेगा और प्राइस तेज़ी से ऊपर के साइड मूवमेंट करेगा। नीचे का लेवल दोस्तों कल के दिन मैंने बताया था आपको कि नीचे थोड़ा सा आ सकता है, प्राइस करेक्ट कर सकता है अपने आप को। तो आपने देखा कि जो पहला टारगेट था हमारा उसके आसपास प्राइस आया, थोड़ा सा ऊपर आया उसके, और लगभग 58,000 तक, और ऊपर वापस हिट करने की कोशिश कर रहा है अपने रेजिस्टेंस एरिया को। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो अगर चार्ट को श्रिंक करते हैं तो ये देख सकते हैं कि bitcoin का ये ऑल टाइम हाई है और उसके बाद मार्केट गिर गई थी, ऊपर चली है, इस तरह से तोड़ने की कोशिश कर रही है। बुलिश क्रॉसओवर यहाँ पर पहले से बना हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर मार्केट ने आकर एग्जैक्ट हंड्रेड पीरियड को आकर टेस्ट किया और टेस्ट करने के बाद ऊपर पुल बैक लगाया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा देखो, मैंने कल भी कहा था और आज भी कह रहा हूँ कि होल सोल सारी cryptocurrency की मार्केट एक रेजिस्टेंस एरिया पर है, बीटीसी का प्राइस एक रेजिस्टेंस एरिया पर है और साथ साथ ऑल्ट कॉइन्स की मार्केट कैपिटलाइजेशन भी एक रेजिस्टेंस एरिया पर है। ये रेजिस्टेंस एरिया का ब्रेक होने का वेट करो, उसके बाद आप अगर ब्रेक हो करता है रेजिस्टेंस एरिया को तो आप खुद देखोगे कि ज़बरदस्त रैली देखने को मिलेगी। अदरवाइज़ दूसरी जो सिक्के का दूसरा पहलू होता है वो ये है कि अगर रेजिस्टेंस एरिया पर प्राइस होता है और अगर उसको ब्रेक नहीं कर पाता है तो वहाँ से नीचे आता है। तो नीचे के लेवल मैंने आपको यहाँ पर दे दिए हैं fifty seven thousand five hundred, fifty one thousand two hundred, और ये तीसरा लेवल है। ये लेवल आप अपने चार्ट पर लगा कर रखना, अगर यहाँ से गिरावट आती है तो हम यहाँ से नीचे जा सकते हैं, अदरवाइज़ सिम्टम बुलिश हैं। और यहाँ पर हमने देखा कि ये वॉल्यूम भी थोड़ा सा अच्छा खासा हमें देखने को मिला है कल के दिन में। यहाँ पर आप वॉल्यूम के ऊपर गौर करोगे तो अच्छा खासा वॉल्यूम भी हमको देखने को मिला है। तो मे भी यहाँ से मार्केट अच्छा खासा ब्रेकआउट ले सकती है। तो जितने दिन आपको थका रही है मार्केट, आपको लग रहा है कि ऑल्ट कॉइन्स क्यों नहीं बढ़ रहे हैं, क्यों नहीं बढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा वेट करो, सब कुछ अच्छा होगा और अच्छे से ऊपर के साइड प्राइस जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर उम्मीद करता हूँ कि वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा आपको, और इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर करोगे और शेयर करोगे अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से। अब मुझको इजाज़त दो, नेक्स्ट अपडेट में मिलने की कोशिश करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।